So boundaries in relationship. आप लोग में से कितने लोग हैं जिनके घर में बाउंड्री है, जिनके घर में बाहर एक दीवार है, जिनके बाहर एक गेट है, जिसके बाहर एक ड्राइंग रूम है और उसके अंदर आपका बेडरूम है? क्या किसी का बेडरूम खेत में रहता है? क्या किसी का बेडरूम खेत, खेत में है जिसमें हाथी आके चढ़ गया? नहीं। हमारे घर में तो हम लोग इतना boundaries बनाते हैं, लेकिन अपने जीवन में हम लोग boundaries नहीं बनाते हैं। और चूंकि हम लोग अपने जीवन में boundaries नहीं बनाते हैं, कोई भी हाथी, कोई भी अजगर, कोई भी क्रोकोडाइल आके आपको पीस के चला जाता है और आपका चिथड़ा चिथड़ा हो जाता है। और फिर जैसे केचुए को मारने से उसका हर पार्ट रोता है, उसी तरह आपका अस्तित्व रोता है कि how this person dealt with me like this. So of course we want to put the acknowledgement to this person, Henry Cloud and John Townsend. इन लोग के YouTube चैनल भी है, आप लोग जाके देख सकते हैं, बहुत सारा लर्निंग होगा। Over 2 million copies are sold. When to yes say yes and how to say no and take a control of your life. <coughs> For those who are new, this introduction is already over. Programs have taken in engineering and medical colleges. मेरा जीवन में जब बाउंड्री खत्म हो गया था, मेरी ऐसी हालत हो गई थी, कोई भी मेरे को डोर मैट के तरह यूज करता था। You know what's a door mat? Door mat मतलब दरवाजा के बाहर रखा हुआ मैट। लोग आके अपना पैर पोंछ के चले जाते थे, लोग अपना टॉयलेट यूरिन करके चले जाते थे, उनको कुछ फर्क नहीं पड़ता था। बट मैं अपना दुख के सागर में रोता रहता था until I understood to draw the Lakshman Rekha. You need to draw a Lakshman Rekha in your life. And वो लक्ष्मण रेखा इतना पावरफुल होना चाहिए कि कोई उसमें उंगली लगाए तो उसको 440 वोल्ट लगना चाहिए, और गलती से वो आपके लाइफ में he should not be able to take you for granted. आज का सेमिनार को मैंने एक बहुत अलग अंदाज से पेश किया है, क्योंकि मैंने देखा लोगों को थ्योरी नहीं समझ में आता है। Make it more simple, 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 simple. Welcome, Sudha ma'am has also joined us. आप लोगों ने देखा है कि किसी किसी के घर के दीवार के ऊपर एक तार होता है which is called a barbed wire. Keep taking the screenshots. Barbed wire मतलब उसमें कांच रहता है या उसमें नोकीले ये होते हैं। तो ये गोल्डन लाइन को आप लोग याद रखिएगा, consequences give some good barb on the fences of relationship. यानी इसको ध्यान से समझिए। एक माता हर दिन सुबह सुबह उठती है और खाना बनाती है, टिफिन बनाती है, उसके बच्चे आ जाते हैं। मैगी का एक ऐड आता था, मैगी मैगी 2 मिनट्स मैगी, सब बैठ के बर्तन बजा रहे हैं। बेचारी उसकी मम्मी मैगी बना रही है, मैगी बना के सबको दे दिया और उन्होंने बस एक रिक्वेस्ट किया कि बच्चों मेरे को ना जाना है जॉब में, प्लीज अपने अपने बर्तन उठा के सिंक में रख देना। किसी ने सिंक में नहीं रखा। चलो एक दिन हो गया, मम्मी ने माफ कर दिया। अगले दिन भी वही, तीसरे दिन सबको मैगी मैगी बजा रहे थे, Maggi Maggi we want a Maggi, और मैगी नहीं आ रहा है। अब बोले भाई क्या हो गया? मम्मी मम्मी मम्मी, वो बोल रही है अपनी वाइफ को बुला रहा है उसका हस्बैंड।
तो वो खाली बर्तन लेके आ गई, बोली नो मैगी। बोले वाई नो मैगी? बोले कि first go and get your own plates over here, then only the Maggi will come. तो लोग उस लेडी को लाइटली ले रहे थे, टेक इट फॉर ग्रांटेड ले रहे थे कि अरे ये तो काम करती रहेगी, ये तो मम्मी है मेरी, इसको तो करना ही है, ये तो मेरी बीवी है, इसको तो रोटी बेलना ही है। Until she attended a boundary class और हेनरी फोर्ड ने, हेनरी ने उसको बोला कि आज खाना मत बनाओ। वैसे ही एक छोटा सा बच्चा था, मम्मी मैं स्कूल नहीं जाऊंगा, नहीं जाऊंगा, नहीं जाऊंगा, नहीं जाऊंगा, बड़ा तमाशा करता था स्कूल नहीं जाने का। और उसकी मम्मी बेचारी रोती थी, प्रिंसिपल को जाके बोलती थी, वो हंगामा करता था, चिल्लाता था, रोल करता था। वो गया, काउंसलिंग लिया। अगले दिन मम्मी उसको कुछ नहीं बोल रही है, उसको बड़ा शौक लग रहा है आज कुछ नहीं बोल रही है। तो बोली मम्मी मैं स्कूल जाऊं? तो मम्मी ने बोला स्कूल नहीं जाना है तो मत जाओ, लेकिन वीडियो गेम हम तुमको खेलने नहीं देंगे यहाँ पे। तुरंत बच्चा तैयार हो गया और स्कूल चला गया। Did you all understand the example? All of you? How many of you understood the example? Raise your hands. क्योंकि उसको स्कूल नहीं जाना है, क्योंकि उसको वीडियो गेम खेलना है। मम्मी ने बोला बाबू स्कूल नहीं जाओगे चलेगा, लेकिन वीडियो गेम में खेलने नहीं दूंगी तुमको। वो सोचा स्कूल चले जाते हैं, वहां कम से कम थोड़ा तो वीडियो गेम खेल लेंगे, you know. So are you all understanding? Example number 3, एक लड़का, he was a class 8 student, वो आता था रूम में और इतना गंदगी मचाता था, अपना पैंट इधर फेंक दिया, अपना जूते इधर फेंक दिया, मोजा इधर फेंक दिया, फिर अपना आ, खाना का प्लेट वहीं रख दिया। और मम्मी बोल बोल के बेटा साफ रहो, रूम गंदा मत करो, ये मत करो, कपड़े वॉशिंग मशीन में डालो। और वो हाँ हाँ ठीक है ठीक है जाओ मम्मी। एक दिन, दो दिन, तीन दिन, उसके बाद उसने काउंसलिंग लिया। अब चौथे दिन से रूम की सफाई हो गई बंद। अब कुछ नहीं हुआ। पांचवा दिन, छठा दिन जब इतनी गंदी बदबू आने लगी मोजे के, सारा रूम उथल पुथल होने लगा, बाथरूम में सिंक फ्लश स्मेल आने लगा, तो जाके मम्मी को बोलता है रूम क्यों नहीं साफ करती हो? मम्मी बोली अब रूम साफ नहीं होगा जब तक तुम साफ नहीं करोगे। Consequences are barbs on fences of relationship. एक बार माफ कर सकते हो, दो बार माफ कर सकते हो, तीन बार कर सकते हो, उसके बाद you need to put the consequences, because if you don't put the consequences people will take you for granted. कोई भी आत्मा can not allow anyone else to take you for granted. They let people know the seriousness of the trespasser and seriousness of our respect for ourselves. सबको समझ में आ रहा है अभी तक? कितने लोगों को समझ में आ रहा है? हाथ ऊपर कर दीजिए। तीन एग्जाम्पल मैंने दिया। लोगों को आप बार बार बोल रहे हैं और मैं गोल्डन प्रिंसिपल बता दे रहा हूं। मान लीजिए अपने सर्वेंट को बोला, अपने जो सेवा दे रहा है, कि सब्जी मेरे से पूछ के बनाइए, और एक दिन आप जाके देख रहे हैं कि उसने खुद ही डिसाइड कर लिया आज क्या बनाना है। What you will do? Yes Sudha ma'am, हर दिन सेवक को पूछना है कि क्या बनाना है। एक दिन आप जाके देते हैं, खुद ही आलू मटर गोभी सब काट के तैयार है। आप जाके देखते हैं, हैरान हो जाते हैं। How will you deal with him?
Sir मैं तो उसको बोलूँगी कि आज कर दी, आइंदा से ध्यान रखना।
बस यही गलती है।
ऐसे डांटूँगी तो नहीं सर।
नहीं, यही गलती है। You know what you should say है, फिर वो अगली गलती करेगा। You know what you should say, कोई बात नहीं, ये बना के तुम खुद खा लो और मेरे लिए नया सब्जी काट दीजिए। इससे क्या होगा कुक को? क्या होगा सुधा मैम?
सर उसको लगेगा कि हाँ, मेरे से गलती, वो सोचेगी कि हाँ मेरे से गलती हो गई।
सुधा मैम वो कुछ नहीं सोचने वाला, उसको अब डबल मेहनत लगेगा ना।
तो
लोगों को बोलने में कुछ फर्क नहीं पड़ता है, कलयुग के लोग हैं, कथनी से कुछ नहीं होता है। जब फिर से सब्जी काटना होगा ना, जीवन में गलती कभी नहीं करेगा। सो बड़े प्यार से बोलने का, कोई बात नहीं, ये मिक्स्ड वेजिटेबल आप खा लीजिए, मेरे लिए आप मेथी आलू बना दीजिए। सो ऑलवेज रिमेंबर, लोगों को बोल के मत सुधारना है, बोल के कोई नहीं सुधरता है, करा के लीजिए। Are you getting me? मान लीजिए आपने अपने बच्ची को बोला कि बेटी मैं मेडिकल कॉलेज जा रही हूँ, ये वाला सामान प्लीज डाल देना, और आप मेडिकल कॉलेज जाके देखते हैं कि आपका टिफिन उसने डाला नहीं है बैग में। How will you deal with her Lakshmi Mata ji? I will take life.
Prabhu जी <laughs> थोड़ा मुश्किल है बताना।
हाँ,
<laughs>
कुछ मुश्किल नहीं है। अगले दिन बोलिए कि बेटी आज टिफिन तुम बनाओ, नहीं तो मैं तुम्हारा टिफिन दूँगी नहीं। बी वेरी स्ट्रिक्ट, है ना? सीधे बोलने का आज टिफिन तुम बनाओ, है ना? नहीं तो आप फोन करके बोलेंगे कोई बात नहीं, मैं आज कैंटीन में खा लूँगी, तो और चार बार आपको कैंटीन में खाना होगा। कलयुग के लोग सुधरते नहीं है। Are you getting me? So get it done. बोलना नहीं है, करा के लेना है। हाँ, मान लीजिए माया मैम आ, अपना काम कर रही हैं और वो सर्वेंट को बोले कि आ, ये वाला मेरा सूट आप प्रेस करके रख दीजिएगा, और वो भूल गया प्रेस करना। Maya ma'am, how will you deal with the person? Unmute करके बोलिए। आपको अभी जाना है फंक्शन में, इस्कॉन का प्रोग्राम है और अभी आपको निकलना है, आप देख रहे हैं सूट एकदम अनप्रेस्ड है, क्या करेंगे आप?
सर अब हम लोग उस स्थिति में आ गए हैं कि सर खुद प्रेस करके पहन
<laughs> फिर तो बहुत अच्छी बात है, वो हर बार छोड़ देगा और आपको पहले खुद का प्रेस, कुछ दिन बाद अपने कपड़े भी आपसे प्रेस करा लेगा माया मैम, कोई सुधार नहीं होगा, है ना?
लेंगे।
तो उस दिन आपको बोलना चाहिए कि एक काम करो, बहुत लेट हो गया, ये कपड़ा लेके जाओ और लालपुर चौक से प्लीज करा के लाओ। आप थोड़ा सा पार्टी में उस दिन लेट में जाइए। हाँ, जब खुद जाएगा हॉर्न में दस तकलीफ होगा, लेट होगा, तब वो डिसाइड करेगा कि बाप रे बाप, इससे तो अच्छा मैं खुद ही कर दूं। You getting my point? So I have given you six seven examples from personal life that don't tell people, किसी को घंटा फर्क पड़ता है। हाँ, आपको बहुत ज्ञान दे के लगेगा मैंने बहुत कर दिया, कुछ फर्क नहीं पड़ता, किसी को किसी से मतलब नहीं है। Okay, the problem comes when someone interrupts the law of sowing and reaping in another's life. मान लीजिए अच्युत महेश्वर प्रभु की शादी हो गई और शादी के बाद अभी अच्युत महेश्वर प्रभु का लड़का, I am giving a derogatory example, forgive me for that, class eight में है और उसको दारू पीने की आदत लग जाती है। अब अच्युत महेश्वर प्रभु बहुत Emotional व्यक्ति हैं, अपने बेटा से बहुत प्रेम करते हैं और वो दारू पी के आता है और घर में थोड़ा ये रहता है। अच्युत महेश्वर प्रभु लंबा लंबा काउंसलिंग सेशन ले रहे हैं उसके लिए और फिर वो बोलता है पापा पापा प्लीज इस बार छोड़ दो ना, मैं एकदम मैं कसम खाता हूं, मैं कभी नहीं करूंगा, मैं कृष्णा की कसम खाता हूं। तो अच्युत महेश्वर प्रभु बोलेंगे कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। और अगले दिन जाते वक्त बोलेगा स्कूल में, पापा थोड़ा सा ट्वेंटी रुपीज देना ना, मुझे कुछ काम है। और फिर देख रहा है कि अगले दिन वो दारू पी के आया है। How will you deal with this Achyut Maheshwar Prabhu?
प्रभु जी हम उसको पैसा नहीं देंगे।
पैसा नहीं देंगे तो मम्मी से मांग लेगा। मम्मी मम्मी देखो ना पापा कैसे करते हैं, बहुत ही आजकल ये हो गया, हम बोल रहे हैं कि हम सुधर रहे हैं, फिर भी क्या करोगे?
प्रभु जी आप ही बता दीजिए।
अभी आप लोग देख रहे हैं ना, boundaries किसी को इतना आसान दिखता है, बाउंड्री इतना आसान है नहीं। यस प्राणेश प्रभु,
तो जी मैं बोलूंगा कि ठीक है तुमको पीना है तुम पियो और उसके बाद जो भी होगा वो तुम समझोगे, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है।
ये बोल के कुछ भी नहीं होगा, वो पिएगा आपके मुंह पे थूक के चला जाएगा। हाँ, welcome Gaurav Kansara Prabhu, welcome Robin ji, so many people have joined in, Prithvi ji, Archana Verma ma'am, Vinu ma'am. Please understand this concept, very important. 99.99% relationship problems in this world happens because of lack of boundaries. The problem comes when someone interrupts the law of sowing and reaping. A person's drinking or abuse should have a consequence for the drinker or abuse. Stern discipline awaits him who leaves the path. To rescue people from the natural consequence of their behavior is to render them powerless. Generally ये families में बहुत दिक्कत होता है। फैमिलीज में ऐसे दिक्कत होता है कि बेटा गलती पे गलती करता है, वाइफ गलती पे गलती करती है, हस्बैंड गलती पे गलती करता है और आप Emotional होके माफ करते रहते हैं, करते रहते हैं और उसका आदत बिगड़ते जाता है।
So you are interfering with the laws of karma in which if a person does a sinful activity, he is supposed to get the result. But since you are covering up for the other person by giving him money, by giving him love, you will be implicated by the karma and both of them will go to hell. आप लोग को समझ में आ रहा है? इसीलिए स्टर्न डिसिप्लिन। उस दिन अच्युत महेश्वर प्रभु को बोलना चाहिए, बेटा एक काम करोगे, जिस दिन तुम दारू पी के आओगे ना, इस घर में मत रुकना, दोस्त के घर में रुको। एक दो दिन रुकना बहुत आसान होता है दोस्त के घर में, तीसरे दिन से उसके घर वाले रिलेटिव भी लात मार के भगाएँगे उसको। Are you all understanding? So this is a very important principle to understand in behaviors. We need to take responsibility for our choices. This leads to fruit of self-control. A common boundary problem is disowning our choices and trying to lay the responsibility for them or someone else. आजकल इंडियन बच्चों का बड़ा तकलीफ हो गया है। इन लोगों को पता है ये लोग जो भी तमाशा करेंगे, पेरेंट्स बेटा है, बेटा है, बेटा तो ऐसा करता ही है, चलता है, इतना तो चलता ही है। But if you go to foreign countries, I have seen that class 4 और 5 के बच्चे पूरा ब्रेकफास्ट बनाते हैं, लंच बनाते हैं, डिनर बनाते हैं, जाके न्यूज़पेपर बेचते हैं। And that's why all the research and everything comes from the West and doesn't come from the India, because ऐसे मैं कोई स्पेसिफिक uh, uh, ये लेके नहीं बोलूँगा, इवन बंगालीज, इवन पंजाबीज, और ये लोग अपने लड़के को एकदम बादशाह की तरह घर में रखते हैं और ऐसा निकम्मा बनाते हैं, है ना। और नहीं नहीं बेटा है वो किचन में क्या करेगा, बेटा का क्या काम है, किचन है। अरे क्यों, कल बीवी जब खाना नहीं बनाएगी तो बेटा क्या बाहर जाके जोमेटो के लिए वेट करेगा? So this big mistake every family makes <coughs> is to make their बच्चे निठल्ला by not giving them responsibility or making them responsible for the choices which they make. अब मैं एक एग्जांपल देता हूं, विनू मैम, मान लीजिए आप अपनी 3 या 4 साल की बेटी, I am just giving example, उसको लेके मॉल में गए हैं और उसको वहाँ पे एक खिलौना चाहिए और वो मॉल में जाके लोटपोट खा रही है, मम्मी मम्मी मेरे को चाहिए चाहिए चाहिए, मैं नहीं, और वो तमाशा कर रही है और सब लोग कलेक्ट हो गए हैं और कोई बोल रहा है अरे मैडम दे दीजिए ना, बच्ची ही तो है, क्या कर रहे हैं आप, हाँ क्या होता है, थोड़ा सा डॉल ही तो मांग रही है। How will you deal with this situation?
आप ही दिला दो।
<laughs> कुछ लोग इतने बेनेवोलेंट होते कि एक्चुअली वो दिला देंगे और अगली बार आपका बच्चा आपसे नहीं मांगेगा, दूसरों से मांगेगा, मम्मी नहीं दे रही है आप दे दीजिए ना, क्या इज्जत रह जाएगी आपकी? संतोष माता जी, Can anyone, Gaurav Prabhu, would you like to take this case?
Prabhu ji, I would like to ask the child के what, why do you want it? वो क्या करोगे उस खिलौने का?
वो he is a very arrogant and a very very you know brat, spoiled brat. वो बोलेंगे पापा मुझे वो सबसे कोई मतलब नहीं है, मुझे चाहिए बार्बी डॉल अभी, right now.
Then I, then I like to ask him कि from this money, if I give you this money, would you buy this toy or would you buy something like new clothes or something?
पापा क्यों मेरे को बोर करते हो, आपको समझ में नहीं आता है क्या? इतना मैं आंसर नहीं दे सकता, मुझे बार्बी डॉल लेके दीजिए अभी तुरंत।
Oh, I don't, I don't, I don't know how to deal with it. <laughs>
<laughs> Thank you, thank you. This is a very, yes, Achyut Maheshwar Prabhu, what you will do? ये सब एक्चुअल लाइफ केसेस हैं, केस स्टडीज। हाँ,
प्रभु जी हम बच्चे को बोलेंगे पहले कमाओ, अपने पैसे, अपने से मेहनत करके कमाओ, उसके बाद तुम इसको खरीदो।
इतना ज्ञान वो सुनने वाला है क्या? वो सीधे आपके दादाजी से पूछेगा, दादा दादा मेरे पिताजी कब से कमाई करते थे?
अच्छा।
When did you start your कमाई? आजकल के बच्चे बड़े स्मार्ट होते हैं। Yes Robin ji, please unmute. Robin ji,
Yes, sir. Yeah, can you hear me?
Yes please.
Can you, can you hear me? Okay.
Yeah
So, uh, my suggestion to that would be उसके पहले सेटिंग हो जाना चाहिए था शॉप में जाने के पहले, मॉल में जाने के पहले, and he gets a budget for a month and he has freedom but in limited boundaries. These are talking boundaries. So उसको बार्बी डॉल लेना ठीक है, it's your choice, कितना पैसा है बजट का मालूम है. If you take Barbie doll, you're not going to get other things because you're going to get only this much fixed budget. You're not going to control every action, but the overall budget मैंने कहा इसमें तेरे को जो करना है करो, बस that's it. That was I would, that's what I would say.
that was a nice answer Robin ji give. बस इसमें एक प्रॉब्लम है ना, बच्चे इतना सुनते नहीं है, सरप्राइजेस देते हैं। जैसे ही बार्बी डॉल देखेंगे ना, उनके माइंड में एक ब्यूटीफुल आइडिया आ जाएगा, एंड then they से अभी मेरे को चाहिए तो चाहिए तो चाहिए।
अब आपने ले लिया बार्बी डॉल और अब आपको बाद में आपकी टेस्ट होगी कि बाकी दिन भर महीने में आपको और कुछ मिलना है नहीं. And then again you test किया, you going to be consistent with that or not. That's it.
This is one good answer Robin ji has given, give him a big hand. आपको एक्चुअली अपने बच्चे का बजट फिक्स कर देना चाहिए और उसको गुल्लक दे देना चाहिए और बोले कि जितना भी मिलता है बाबू कलेक्ट करो इसमें, है ना, और अभी आपको यूज करना है। That means you are making the child responsible now. He just can't ask his father whenever he wants, right? And give him the responsibility of saving money and say कि बेटा जितना भी तुम कलेक्ट कर लिया ना, इसे तुमको बार्बी लेना है या ही मैन लेना है या बैटमैन लेना है, जितना कलेक्शन कर रहे हो उतना से ही कर सकते हो, otherwise you need to wait.
जो ले।
So आपने क्या किया है, बाउंड्री लगा दिया है उसके। अब वो पागल सांड की तरह नहीं रहेगा, एटलीस्ट इन कंट्रोल रहेगा। So this was one answer and I will be discussing this over a period of time, how to deal. ऐसे प्रॉब्लम्स आप लोग के लाइफ में आप लोग फेस करते हैं? How many of you?
This is regular. चाहे वाइफ हो, यहाँ मैं वाइफ का एग्जांपल ले नहीं रहा हूँ because it is risky, you know. हाँ, many wives are there, <laughs> many husbands are there, बाद में मुझे कॉल आएँगे, है ना। सो आई एम नॉट टेकिंग, लेकिन जिद जिद होता है, है ना। हर चीज का एक अपर लिमिट होता है। Is there anything which is infinite in this world? Do you have infinite energy? Do you have infinite time? Do you have infinite choices in your life? So boundaries are very, very important.
सब में बजट है।
Thank you. Thank you, Robin ji. A common boundary problem is disowning our choices and trying to lay the responsibility for them or someone else. Think for a moment how often we use the phrase, I had to, she made me. अरे मेरी बीवी तो लूट ली मेरे को मॉल में, सारे पैसे निकल गए, मैं तो कभी लेके नहीं जाता हूँ मॉल में, और कभी मेला वेला आता है मैं तो दूर रहता हूँ। This shows lack of your boundaries. You know, it is nothing to give and take with the wife. So अपने लाइफ से दो चीजों को डिलीट कर दीजिए अभी। How many of you are ready to delete? अभी हैव टू को डिलीट कर दीजिए लाइफ से। हैव टू मतलब बाउंड्री नहीं है अब। यानी आप ऐसे घर में रह रहे हैं जहाँ रात को कुत्ता आके आपके बेड में आके सो सकता है, ना दरवाजा है ना गेट है, क्योंकि आप हैव टू में जी रहे हैं। आपसे लोग हैव टू करा के लेते हैं। And as we go ahead in the seminar, you will see how it feels. One of the beautiful examples from this book is Paul would not even accept a gift that he felt was given because the giver felt he had to give it. कितना बार आप लोगों ने गुलदस्ता दिया है या गिफ्ट दिया है जस्ट बिकॉज देने से काम होता, अदरवाइज नहीं देने से भी चल जाता। He once sent a gift back so that any favor you do will be spontaneous and not forced. We have been, ध्यान से सुनिएगा, this will change your life completely. I have so many case studies. We have been so trained by others on what we should do that we think we are being loving when we do things out of compulsion. आप लोग आज लिस्ट बनाइएगा आज, जहाँ आपको जबरदस्ती कोई ऐसा चीज करना पड़ता है प्रेम के नाम पे, जो एक्चुअली आप एक कंपल्शन के तरफ फील करते हो। Can you give some examples in the chat box? जीवन में क्या-क्या चीज प्रेम के नाम पे आपसे करा लिया जा रहा है जो एक्चुअली आपको कंपल्शन फील होता है, चाहे वो मदर हो, फादर हो, सिस्टर हो, ब्रदर हो, वाइफ हो, गर्लफ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड हो, जो भी हो। Setting boundaries inevitably involves taking responsibility for your own choices. You are the one who makes them. You are the one who must live with the consequences. Problem क्या होता है ना, ध्यान से सुनिएगा।
दूसरों के चॉइस की रिस्पॉन्सिबिलिटी जब आप लेने लगते हैं तो आप भगवत गीता के प्रिंसिपल के अगेंस्ट में जाते हैं, परो धर्मो भयावह। अब आप दूसरा का धर्म कर रहे हैं अपने स्वधर्म को छोड़ के। अब आपकी चिंता पर पे है, स्व की नहीं होके, and you are taking responsibility for others' choices, which is not allowed by the Supreme Personality of Godhead. मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा। When you start taking responsibility, when you start feeling bad, when you start getting emotionally affected by others' choices, that is the start of your fall down in this material world. यानी बीवी प्रॉब्लम गलत कर रही है और आपको फील हो रहा है कि मैं गलत कर रहा हूं, मैं गलत कर रहा हूं। हर आदमी के साथ ये मिड लाइफ क्राइसिस होता है, हर लेडीज के साथ ये होता है, हर फादर को लगता है कि मैं रिस्पॉन्सिबल हूं मेरे बच्चे के लिए। So is the father not responsible? Yes, he is responsible, but only to the degree of allowing the child to take the right choices in life. And that is the principle of karmanyavadhikaraste. And you are the one who may be keeping yourself from making the choices you could be happy with. कितने लोगों को समझ में आ रहा है और कितने लोगों को टेंजेंट जा रहा है, क्योंकि बहुत डीप कंसेप्ट है।
Prabhuji please repeat once more.
या so Pranesh Prabhu is telling, please repeat once more. इस दुनिया में दो चीजें होती है। हर आत्मा कॉन्स्टेंटली चॉइसेस बना रहा है, मैं ये करूंगा कि ये करूंगा, ये करूंगा, ये करूंगा, और हर आत्मा को भगवान उसका एक कॉन्सिक्वेंस देते हैं। You can take your decision till you board the flight. जैसे रॉबिन जी मेरे से मिलने आ रहे हैं रांची, जिनेंद्र जैन सर मेरे से आ रहे हैं, and we all are going together for a function at this place, Shikhar ji. जब तक रॉबिन जी फ्लाइट में नहीं बैठे हैं, he has the choice, but एक बार वो फ्लाइट में बैठ गए हैं, he doesn't have the choice, he has to land in Ranchi. Are you understanding? Life भी कुछ ऐसा ही है, जब तक आप दूसरे व्यक्ति के चॉइस को गाइड कर सकते हो वहीं तक बाउंड्री बनता है। एक बार उसने चॉइस ले लिया ना, उसको रिस्पॉन्सिबल फील कराओ, खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेके दुनिया का ठेका मत लो। You will be in immense problem, you will shatter your energies, you will distribute your energies. यानी रॉबिन जी का अगर हंड्रेड परसेंट एनर्जी खुद के आत्मा के लिए है, अब उनका टेन परसेंट वाइफ पे चला गया, फाइव परसेंट ट्रेनर पे चला गया, सिक्स परसेंट बच्चे पे चला गया, सेवन परसेंट नेबर पे चला गया, and from within he will feel empty.
Are you understanding this deep concept? As long as the other person is taking the choice, you can help him. Once he has taken the choice, it's his life, his responsibility. You don't take that load, otherwise you will feel frustrated. सबको समझ में आ रहा है? Is it clear to everyone? And we will be taking the questions soon. Values.
एक question है।
We are, yes, बोलिए माया मैम.
सर, अगर मान लीजिए हम लोग कोई काम बोलते हैं और सामने वाला काम नहीं हो पाता है, तो अगर हम लोग उसको डांटते हैं या चाहे कुछ बोलते हैं कि ये काम तुमने क्यों नहीं किया या चाहे क्या नहीं किया, इसके बजाय कि खुद हम लोग कर लें, तो सर उसमें भी तो हम लोगों की एनर्जी वेस्ट होती है।
ब्यूटीफुल. फिर से एक बार रिपीट कर दीजिए। Very important question, very applicable question. एक बार फिर से रिपीट कर दीजिए ताकि no one misses this question. Yes,
sir, sir आप बोलिए सर, मेरा कहने
बोलिए बोलिए, एक बार फिर से बोलिए। या
सर मेरे कहने का मतलब अगर सामने वाला के हम लोग के हिसाब से अगर सामने वाला काम नहीं करता है, तो अगर हम लोग उसको उस चीज के लिए डांटते हैं या फटकारते हैं, तो उसमें भी हम लोगों की एनर्जी वेस्ट होती है। तो उस, तो वो भी
ब्यूटीफुल क्वेश्चन माया मैम, ध्यान से सुनिए। अगर आप उसको ट्रेन नहीं करेंगे, कल्टीवेट नहीं करेंगे, तो एनर्जी आपकी जीवन भर वेस्ट होगी। लेकिन अगर आप उसको करेक्शन देके समझा देंगे बाय your action, आपकी एनर्जी एक बार वेस्ट होगी। Are you getting my point?
Yes sir.
Please understand that training करने में एफर्ट लगता है। यहाँ पे इतने सारे स्टूडेंट्स रहते हैं, people are from different parts of India, हालत खराब हो जाती है मेरी। I can easily do the work in microsecond, जिसमें मुझे दस मिनट लगता है, but that cultivation is a long term thing which will give you results life long. आप समझ रहे हैं? Training is the vital thing. There is not even a single activity in this entire material world जहाँ ट्रेनिंग की जरूरत नहीं पड़ती है। पीटी उषा को भी दौड़ने के लिए हैवी ट्रेनिंग की जरूरत पड़ी। किसी ने हमें ब्रश करना सिखाया, किसी ने हमें कंघी करना सिखाया, किसी ने शर्ट पहनना सिखाया। So that effort is very much required for your life long peace. आपकी एनर्जी एक बार जाएगी, लेकिन जीवन भर आप शांत रह सकते हैं और विपसना प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन अगर आप उसको नहीं सिखाए, हर दिन वो आपको ट्रबल देगा। Do you resonate with me Maya ma'am? Maya ma'am, are you there? Are you able to resonate with me?
sir आवाज नहीं आ रही है। हाँ।
बाकियों को आ रही है?
हाँ नहीं सर अब आ रही है।
हाँ वो हाँ नेटवर्क। तो आप समझ गए, अगर आप ट्रेन नहीं करेंगे तो हर दिन आपको प्रॉब्लम होगा। You need to cultivate people, you need to train people. और इसमें दो बात मैं बोलूँगा, बड़े स्टाइल से मैं ये बोलता हूँ, लोगों को याद नहीं रखता है। Amul the taste of India, क्या बोला मैंने? Amul the taste of India. कोई आपके साथ कॉन्स्टेंटली प्रॉब्लम कर रहा है, बोलिए मत, चुप हो जाइए, उसको Amul the taste of India दे दीजिए।
Yes.
And this is called a deprivation policy. What is it called? Deprivation policy. लोगों को सुन के कुछ फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि लोग इतने ग्रॉस हैं, जस्ट लाइक बफेलोज। आप उसको हथौड़े से मारोगे और चार दिन बाद वो हंसेगा, ही, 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 ही। आप बोलोगे हंस क्यों रहे हो? वो हथौड़ा का ये अभी चार दिन बाद उसके अंदर गया, वो इतना पावर से जो हथौड़ा, उसका चमड़ी इतना मोटा था ना कि चार दिन बाद हथौड़ा का वो अंदर गया। Are you getting me? So do it by action. Deprivation policy. उसने आपको अमूल का टेस्ट दिया ना। See, this is not a revenge. Please understand. Internally, we want to love, we want to forgive. But अगर आप सुधारेंगे नहीं ना, तो लोग आपके सर पे बैठ के तांडव करेंगे। If you think that your wife loves you, if you think that people are loving you, you're in a grand illusion. मृत्यु के बाद चार दिन कोई बोल के देखे, पांचवें दिन कोई याद भी नहीं रखेगा। So don't be in that grand illusion. Your purpose of life is to connect with the super soul, do your work, do your self growth, do your contribution to this world and get out of this world with moksha. सबको समझ में आ रहा है?
Yes sir.
Okay, thank you. We are caught up in valuing the approval of men rather than the approval of God. बहुत अच्छा लगता है। We are in this drama triangle where one person, इसके बारे में मैं बोलूँगा, one person is the sufferer, other person is the validator, and the third person is the rescuer. This is the drama triangle of life. लोगों को बहुत अच्छा लगता है, पता है पता है प्रभु जी मेरे को ना मेरी वाइफ ने ऐसे बोला, ओ, और तब आप बोलेंगे कोई बात नहीं, उसको बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि अभी उस ट्रॉमेटाइज्ड आदमी को एक रेस्क्यूअर मिल गया है। And this drama triangle goes on and on. You know why it goes on and on? Because we are caught up in valuing the approval of men rather than the approval of God. It is not between you and your family. It is not between you and the society. It's not between you and other people. It is between you and God. And because of this misplaced value, we miss out on life.
Can anyone tell me what is meaning of miss out of life? यहाँ रॉबिन जी हैं, यहाँ गौरव जी हैं, यहाँ वीनू मैम है, यहाँ साहा मैम है, माया मैम है, पृथ्वी जी है। और अगर मैं एक स्टैटिस्टिकल चार्ट को खड़ा कर दूँ यहाँ पे, हर आदमी अपने जीवन को एक फिक्स्ड परसेंटेज ही जी रहा है। यानी गौरव जी अगर 90 आउट ऑफ 100 जी रहे हैं, हो सकता है सौरभ जी, Saurabh Chaudhary ji 60 out of 100 जी रहे हैं। यानी आप अपने लाइफ को पूरा तब तक नहीं जीते हैं जब तक आप हैव टू में रहते हैं और दूसरों के अप्रूवल पे डिपेंड करते हैं। We think that the power, the riches and pleasure will satisfy our deepest longing, which is really for love. And when you get that stage, yo mam pashyati sarvatra sarva cha mai pashyati. When you stop the approval of others, ab your sense of self-worth does not come from others, but your sense of self-worth comes from your own Atma or the self. You understand that you have started living life. आप लोग को समझ में आ रहा है सबको? Understand that you have started living life. अब बहुत ध्यान से देखिएगा, सुबह से रात तक मैं खुद भी बहुत अप्रूवल पे जीता हूँ। मुझे चाहिए कि लोग बोले Dr Saurabh, it was a nice class, you really spoke very well, the YouTube video was very nice. जब तक मैं ऐसे अप्रूवल में जीऊँगा तब तक एक्चुअली मैं लाइफ को जी नहीं रहा हूँ, लाइफ मेरे को जी रहा है। मेरी लाइफ चलती का नाम गाड़ी बना हुआ है, क्योंकि approval is the fuel on which my flight is taking a take off. When will the day come when it is only between me and God, and I don't depend on anyone's approval except for Guru and the Supreme Lord? Are you understanding? And this is the principle of boundaries in relationship. Limits. What we can do is set limits to our own exposure to people who are behaving poorly. We can't change them or make them behave right, but you can limit your exposure. कितना लोगों को एक्सपीरियंस है कि कुछ-कुछ लोग इतने टॉक्सिक होते हैं कि जैसे ही बात करना शुरू करते हैं ऐसे लगता है कि लीच के तरह आपके एनर्जी को सकआउट कर दे रहे हैं। How many of you have the experience? Some situation, some people, some difficult. So what you need to do, that अपना exposure का button, I am a radiologist, we have exposure to CT scan, MRI, and exposure is following the principle of ALARA, A L A R A, और इसका फुल फॉर्म है as long as radiologically acceptable.
उसी तरह आप अपने एक्सपोजर को कम कीजिए। जैसे गर्मी के धूप में निकलने से कालापन छा जाता है चेहरे पे, वैसे ही इस दुनिया के नेगेटिव लोगों में रह के आपका नेगेटिव एनर्जी बढ़ते रहता है। Many time devotees are telling me, मैंने कायोत्सर्ग किया, मैंने साधना किया, मैंने नाम जप किया, मैंने साधना किया, बट मेरा माइंड बहुत डिस्टर्ब है। इसका एक ही कारण है, आपने अपने टंकी के एनर्जी लीक्स को बंद नहीं किया। यानी एक तरफ आप प्लास्टिक में आम को डाल रहे हैं और दूसरे तरफ प्लास्टिक से सारा आम नीचे गिर रहा है, बिकॉज आपने अपने एनर्जी लीक्स को बंद नहीं किया। And can anyone tell me that how you can close your energy leaks? Very simple. I am giving you the Sudarshan Chakra formula to stop the energy leaks. And that formula is, don't have any negative feeling for anyone in thoughts, words and actions. क्या बोला मैंने? Don't have any negative feeling for anyone in thoughts, words and action. जैसे ही आप ये करते हो, आपका वाइटल एनर्जी को आपने ब्लॉक कर दिया। जैसे बंद होता है ना, अलग-अलग बंद होते हैं, कुंभक होता है, रेचक होता है। जैसे ही आप इसको करते हो, आपका energy is with you. If Robin Oswal sir says every day after getting in the morning, my energy is with me and your energies go back to you, बस ऐसे वो तीन बार एनर्जेटिकली करे, सारा जो इतना सारा नेगेटिव एनर्जी का प्रोजेक्शन वो लिए हुए हैं, it immediately goes back. Wherever your attention goes, energy flows, energy follows intent. अगर सु-, सुबह उठ के आप तीन बार बस बोले, all my negative thoughts delete, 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 and you say it with a lot of intention, immediately your negative thoughts are deleted. एक साधना करके एक थॉटलेस स्टेट में आने के लिए बहुत मेहनत लगता है, घंटों बैठा रहना पड़ता है, लेकिन उस मेहनत को तोड़ने के लिए एक सेकंड लगता है। एक नेगेटिव आदमी आके एक कमेंट आपको बोल देता है एंड सारा energy out. How many of you have this experience? Raise your hands. So please stop your energy leaks first. And how can you stop your energy leaks? By giving out and stopping these six things in life: Kama, Krodha, Lobha, Moha, Ghrina, Mad, Matsarya, and have a loving feeling towards every living entity in this world. Immediately आपका energy block हो जाता है, right? Our model is God. He does not really set limits on people. Listen to this very carefully.
Understand the structure of the universe और प्रकृति की boundaries को समझिए। दुनिया, पेड़ पौधे, एनिमल्स, कैसे ये लोग डील करते हैं। Our model is nature, our model is God. He does not really set limits on people to make them behave in a particular way. God sets the standards, but he lets people be who they are and then separates himself from them when they misbehave. Saying in effect, you can be that way if you choose to, but you cannot come to my house. Heaven is a place for the repentant. All are welcome, but you need to qualify to go to that place. न तद्भासते सूर्यो न शशाङ्को न पावकः यत् गत्वा न निवर्तन्ते तत् धामं परमं ममः। God will not interfere in your personal life, and yet he will not allow you to come back to the kingdom of God because you don't have that energy. अगर वीनू मैम को अग्नि से एसोसिएट करना है, she has to be अग्नि, क्योंकि पानी बन के वो अग्नि में गई तो वाष्प बन जाएँगी। So if you have to go to the level of God, you have to grow your own self to match the energy with that conscious energy so that you be in that supreme spirit. लेकिन गॉड कभी किसी के लाइफ को कंट्रोल नहीं करते हैं जैसे हम लोग कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। ऐसा ही करना है। जैसे ही आप ये बात बोलते हैं ना, you have started your energy leak. Scripture is full of admonitions to separate ourselves from people who act in destructive ways. We are not being unloving. Separating ourselves protects the love because we are taking a stand against things that destroy love. We need self-control without repression. इस दुनिया में हम समझते हैं कि कभी-कभी अगर हमने अपना बाउंड्री बनाया तो we are acting in a unloving way. यानी अगर मैंने किसी से कुछ काम करा के लिया जो वो गलत कर रहा है, suppose he forgot the thing and I told him to come again, life long you have done a great service to him, although he may temporarily think bad of you. But how does it matter who thinks bad of you and good of you? Because the Supreme Personality, God, is actually thinking good about you. And that is what matters at the end of life. After death, only three things go with you. Your karma, your dharma, and your bhakti. Everything remains here, my dear friends. Everything remains here.
वर्ल्ड का number one trainer Tony Robbins success का डेफिनेशन क्या देता है? Success means to know how much to do, for whom to do, till when to do, why to do and with what motive to do. ये चलती का नाम गाड़ी से जिंदगी नहीं चलता है। There has to be boundaries at every step. एक न्यूक्लियर चेन रिएक्शन को भी बाउंड्री नहीं लगाएँगे तो वो ब्रह्मांड को डिस्ट्रॉय कर देगा। एक ब्रह्मास्त्र को भी बाउंड्री नहीं लगाएँगे कि वो कहाँ एक्शन करेगा, वो डिस्ट्रॉय कर देगा। आपके जीवन में boundaries है कि नहीं, कि कोई भी आपके ऊपर डोर मैट की तरह कुछ भी बोल के चल के चला जाता है और आप रोते रहते हैं विक्टिमहुड में। Victimhood is a lack of boundary. The blame game is a lack of boundary. प्रभु जी, प्रभु जी मेरे साथ ऐसा क्यों होता है? प्रभु जी सारे लोग मेरे साथ ऐसा क्यों करते हैं? इसलिए क्योंकि आपने बाउंड्री सीखा नहीं है। That's it, nothing else. There is nothing else. We must own our own thoughts. Many people have not taken ownership of their own thinking processes. They are mechanically thinking the thoughts of others without ever examining them. देखिए, इस डिवाइन चीज को समझने का कोशिश कीजिए कि जो भी सुबह से रात तक आप सोच रहे हैं ना, ये किसी ने इंप्लांट किया है आपके दिमाग में। Am I right? The environment, the TV, the trainers, the people. And this way, actually, you are paralyzing your own self. Because आपको पका पकाया माल मिल जा रहा है ना, that paralyzes your thought process, just like a calculator paralyzes the calculation process when every time it is available to you. Are you using social media or social media is using you? Are you understanding people or are people using you? Are you leading your life the way you want to with freedom? যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসলো তবে একলা চলো রে। Where the mind is without fear, the head is held high. आपका खुद का कितना थॉट्स है और दूसरों के थॉट्स पे कितना आप डैबल कर रहे हो? Are you checking out with yourself? We are mechanically thinking the thoughts of others even without examining them. क्या आपके साथ ऐसा होता है? When parents teach children that setting boundaries or saying no is bad, India का सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है ना कि हम लोग बच्चों का ना नहीं सुन सकते हैं। क्या आप अपने को इतना फ्रीडम में रख सकते हैं कि उनका ना सुन के भी आप उतना ही प्रेम दे सकते हैं?
पता है आजकल के बच्चे क्यों पेरेंट्स से दूर भाग जाते हैं? क्योंकि उनके माता पिता को ना सुनना आता ही नहीं है। पता है आज इतने डिवोर्सेस क्यों हो रहे हैं? क्योंकि हस्बैंड को लगता है कि वाइफ ना बोल दी मतलब अब उसको मेरे से मतलब नहीं है। The beauty about boundaries is that you can say no and still be extremely loving to the other person. लेकिन हम लोगों को ऐसा मेंटालिटी फिट कर दिया है, ना means rebellion. I can be a very loving friend of Robin ji, Chetan ji, by absolutely disagreeing with him 100%. And that is the test of real love. लेकिन इस दुनिया में जैसे ही को ना बोलता हमें लगता है ये तो अपना है ही नहीं। When parents teach children that setting boundaries or saying no is bad, they are teaching them that others can do this with them as they wish. They are sending their children defenseless into a world that contains much evil. Evil in the form of controlling, manipulative, and exploitative people. Evil in the form of temptations. अगर आप अपने बच्चे को गुड टच और बैड टच में सिखाओगे नहीं और बोलोगे मम्मी को ऐसे नहीं मत बोलो, अंकल को हाँ बोलो, हाँ आंटी के साथ ऐसे क्यों बात कर रहे हो, you are actually exposing that child to controlling, manipulative and exploitative behavior for which you will suffer over a period of time. Complainants क्या बोलते हैं? Saying yes is bad और saying yes to the bad. कितना बार आपके जीवन में हुआ है? कितना बार आपके जीवन में हुआ है? बोलना कि मैं कॉल बैक कर लूंगा और मैसेज ले लो। <clears throat> जहां आपने गलत को हाँ बोला है, हाथ उठाइए। मैंने तो बहुत बार बोला है, मुझे पता था वो गलत है, फिर भी मुझे हाँ बोलना पड़ा, out of compulsion, out of social pressure, out of fear, guilt, resentment and anger. This type of boundary conflict is called compliance. Compliant people have fuzzy and indistinct boundaries. They melt into the demands and needs of other people. कितने लोग हैं जो आइसक्रीम की तरह मेल्ट हो जाते हैं जब आपका बेटा जिद करता है, आपकी वाइफ जिद करती है और बड़े प्रेम से बोलती है इतना तो कर दो मेरे लिए। So there is always a right way and there is a easy way. And generally the right way is not the easy way. आपके लाइफ में आप क्या चूज करते हैं, राइट वे और easy way? So there is always a choice. There is a right way and the easy way. Complainants, for example, pretend to like the same restaurants and movies their friends do just to get along. ये गोल्डन लाइन को आप लोग ध्यान से सुन लीजिए।
Just to get along, just to get along, just to get along. आपको बिल्कुल मन नहीं है, still you will go to the same restaurant, same movie, same boring party. कितना बार आप पार्टी में जाते हैं और कुछ लोग कुछ डिस्कशन कर रहे हैं, आपको बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है। Now I will ask this question to Robin ji. Robin ji, you have gone for a party, you are a spiritual minded health enthusiast और वहाँ लोग डिस्कस कर रहे हैं एक ऐसा टॉपिक जिसमें बिल्कुल आपको इंटरेस्ट नहीं है, but you are standing there and just to get along, और आपको लग रहा है कि मेरा एक एक सेकंड वेस्ट हो रहा है। How will you make your boundary? Can you share?
Uh, what you said, I do find myself in such situations. Uh, it's a good question. Just thinking about it, you know, I will start, I'll start my, I have some to-do tasks, uh, but I can't, of course, in front of them because I'm going to a social function. But I'm going to be internally focused. I'm going to think over it. You know, that's what I would do.
You know, Robin ji, thank you, thank you. It's a nice answer. You know what I'll do? हाँ? मैं अपना फोन का अलार्म सेट करूँगा पाँच मिनट बाद, और जब वो बजेगा ना, मैं उसको उठाऊँगा और बोलूँगा, okay, I just, I just, I just talk to you, I go from that place, और फिर मैं वहाँ आऊँगा ही नहीं। हाँ? <laughs> Because my time is precious in this material world, I can't talk scrap. और मैं सीधे बोलूँगा कि my dear friends, please don't mind, हाँ, this topic is not interesting me. I'll get back to you over a period of time. I really appreciate the way you all are. और मैं निकल जाऊँगा वहाँ से।
उसके लिए Dr Saurabh Chaudhuri जी बनना पड़ेगा मुझे, थोड़ा यू नो दैट लेवल आना पड़ेगा ये करने के लिए।
जब, जब, जब सच्चाई को आप बोल सकते हैं ना दूसरों को बिना गिल्ट के, समझिए कि आप कम्युनिकेशन एक्सपर्ट बन गए हैं।
नहीं, but you are very right.
जब आप अपने दिल के फीलिंग्स को खुल के बोल सकते हैं दूसरे आदमी को, tact is the art of pinpointing your feelings without making the other person feel bad.
खुल के Absolutely, absolutely.
Thank you. Coming to the next very important topic, which I will be discussing here. This type of boundary problem paralyzes people's no muscles. Whenever they need to protect themselves by saying no, the word catches in their throats. कितने लोगों को ना बोलने में बड़ा तकलीफ होता है, ना मुँह से निकलता ही नहीं है, स्पेशली जिससे बहुत प्रेम होता है या लगाव होता है या लगाव करने का दिखावा करना पड़ता है। ना मतलब ना कैसे बोले। This happens for a number of reasons and this is one of the very important slides जो सबको स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
हम लोग ना क्यों नहीं बोल पाते हैं? Fear of hurting the other person's feelings, fear of abandonment and separateness, a wish to be totally dependent on another, fear of someone else's anger, fear of punishment, fear of being shamed, fear of being seen as bad or selfish, fear of being seen unspiritual, and fear of one's over strict critical conscience. And how to deal with this? God wants us to be compliant from inside out, yani compassionate and loving, not compliant on outside and resentful on inside, sacrificial. ये गोल्डन लाइन को मैं ऐसे करके बोल रहा हूं, आप लोग बार बार सुनो, बार बार सुनो, हजार बार सुनो, ये सुनने की चीज है, सुनते रहो। भगवान कैसे चाहते हैं हम जिए? अंदर से प्रेम हो, अंदर से सच्चाई हो, जो आप फील करे बेहिचक बोलिए। लेकिन हम लोग ऐसा नहीं कर पाते हैं। सैक्रिफाइस के नाम पे, मूवीज के गाने पे, हम दिल दे चुके सनम, हम अपने आप को सैक्रिफाइस कर दिए सनम। यू आर नॉट कॉम्प्लायंट, यानी बाहर से आप एक ड्रामा कर रहे हैं लेकिन अंदर से आप रिसेंटफुल हैं। Is this not the reality of life? हर पल this is the reality. And by learning the skills of personality, by learning the skills of five love languages and boundaries, you can overcome this. सच्चाई में इतना पावर है, चाहे पतंजलि बोल के गए या भगवत गीता में कृष्ण बोले या बुद्ध बोले या महावीर बोले, मैंने ऐसे लोगों को देखा है जो दस साल तक एक भी झूठ नहीं बोले हैं। And believe me my dear friends, ये लोग अगर बोलते हैं कि आज शाम को बारिश हो जाएगी तो उस दिन गर्मी में भी बारिश हो जाती है। प्रकृति भी उनके अनुसार चलने लगता है, क्योंकि सच्चाई में तप है, सच्चाई में बल है। इस झूठ की जिंदगी को कब तक जिएंगे हम लोग? बॉस से झूठ, मैनेजमेंट से झूठ, फील कुछ कर रहे हैं। मनुष्य एक अजीब प्राणी है, वो सोचता कुछ और है, बोलता कुछ और है, करता कुछ और है, दिखाता कुछ और है, और इसीलिए उसके साथ होता कुछ और है। जिस दिन आप सच्चाई को बोल पाए, समझिए कि परमात्मा का प्रकाश आपके ऊपर पड़ने लगा है। आप जैसे सोचोगे वैसे ही होगा। आपको पैसे चाहिए, पैसे आने लगेंगे। Law of attraction doesn't work artificially, it works by purity.
The purer you are, the faster is the law of attraction. And what does purity mean? सच्चाई। काम, क्रोध, लोभ, मोह, घृणा, मद, मत्सर्य से reduction, reduction, reduction. So God wants us to be loving, but God doesn't want us to be hypocrites. बाहर से हाँ अच्छा लग रहा है, I love you, I love you, I love you, और अंदर से आई हेट यू। क्या आप एक ऐसे स्टेज में आ सकते हैं जहाँ आप अपने वाइफ को बोल सकते हैं कि actually I feel this for you, but I really look forward to love you if we can discuss this problem in detail? किसी की हिम्मत नहीं है बोलने की, क्योंकि हम लोग इस झूठ की संसार में झूठ के relationships को मृत्यु के शैया तक खींचते हैं। Avoidance, saying no to the good. When someone needs 4 hours with me, I can't say no. When I need someone for 10 minutes, I can't ask for it. होता है कि नहीं होता है? आपके साथ होता है कि नहीं होता है? मेरे साथ तो बहुत होता है। Isn't there a transistor in my head that I can replace? 4 घंटा वो आदमी आपका ले लिया, आपसे ना नहीं बोला जा रहा है, लेकिन 10 मिनट बोलने के लिए आप हिचक रहे हैं। पता है क्यों? चलिए देखते हैं क्यों। Because these type of people are called controllers. हर आदमी के जीवन में कोई कोई कंट्रोलर्स हैं, जैसे कि संतोष मैडम ने अभी बताया how her principal was controlling her, और सबके सामने she passed a negative comment and she went and cried in her office. कई बार हमारे कंट्रोलर्स हमारी वाइफ, हस्बैंड, बच्चे, नियर एंड डियर वंस हो जाते हैं। Controllers can't respect others' limits. They resist taking responsibility for their own life. So they need to control others. आप लोग सबको समझ में आ रहा है? Are you all understanding? It's a very deep concept. Remember the boulder and knapsack controller. दो टाइप के कंट्रोलर होते हैं। बोल्डर मतलब बड़ा पत्थर और नैपसैक मतलब bag. Controllers look for someone to carry their knapsack, यानी individual responsibilities. In addition to the boulders, यानी उनके लाइफ में क्राइसिस आएगा, वो बोलेंगे आपके ही कारण सब कुछ हो रहा है, आप ही मेरे जीवन के कांटे हो, आपसे मेरी शादी नहीं होती तो मेरा जीवन नहीं बदलता। और यहाँ पे I have taken an example. Had Steve shouldered the weight of his own job, Frank would have been happy to pitch in extra hours from time to time. But the pressure of covering for Steve's irresponsibility made a talented professional look elsewhere for work.
सबको समझ में आ रहा है? मैं हिंदी में इसको ट्रांसलेट कर दे रहा हूं। एक व्यक्ति ऑफिस में बड़ा ऑनेस्टली काम करता था, लेकिन उसका बॉस एक कंट्रोलर था जिसने बोल्डर भी दे दिया, नैपसैक भी उसको दे दिया। एक समय आ गया उसके जीवन में, क्योंकि अब वो उस दो रिस्पॉन्सिबिलिटी को ले नहीं पा रहा था, वो कंट्रोलर इस अच्छे व्यक्ति को जीवन भर के लिए खो दिया। And these type of controllers are called manipulative controllers. कितने लोग ऐसे हैं कि we care for someone so that they'll care back for us is simply an indirect means of controlling someone else. सबको समझ में आ रहा है ये बात? करते हैं कि नहीं हम लोग अपने जीवन में ये? और फिर जब हमारे साथ होता है हमें लगता है प्रभु जी कोई हमें प्यार ही नहीं करता है। Please understand the depth of these lines, the very very deep. Boundary injuries. Finally अगर आप में जीवन में आप धीरे धीरे आइसोलेट हो जा रहे हैं, लोग आपसे दूर भाग रहे हैं, समझिए कि there is a controller within you. People only stay with them because of four reasons, that is fear, guilt and dependency. And at some deep level, they are aware of their isolation. There is no fear in love. आप देखिए कि जिसको आप बोलते हो कि आप प्रेम करते हो, उससे कोई डर है क्या आपको? There is 60% love, then there is 40% fear. When there is 80% love, there is 20% fear. When there is 100% fear, there is 0% love. And where there is 100% love, there is no fear. But perfect love drives out fear. We can't terrorize or make others feel guilty and be loved by them at the same time. सबको समझ में आ रहा है? आप लोग बोल सकते हैं कि क्लास को अभी बंद कर दीजिए, क्योंकि अभी तो मेरा आधा क्लास भी नहीं हुआ है, because dose overdose ना हो जाए। I only want to give till the people can take it. And let me see how much I have covered. Okay, so 1, 2, 3, 4, slide number 14. <coughs> I don't want to just rush through. We will take this in type 1. So there is a total of 78 slides. और ये तो बस जनरल वाला क्लास है जो मैं YouTube में डालूंगा। When I put it in the app and go for detailed discussion, it is a huge topic. Okay. So just remember, can my digital team remind me next time that where I stopped today? Okay. Okay, so I'm stopping the share and we will take question answers, live examples, day-to-day stories, and see how all of you resonate with this.